कि हेलो प्रैंक्स क्या हाल चालें तो दोस्तों आज में आपके लिए यहां पर बैने बिट्स लेके आया हूं क्लाइक कोर्स और कि आपको पता है कि जून में हमारा एक्जाम कंडेक्ट होने वाला है आपसे कुछी दिन का समय रह गया है हमारे एक्जाम में और अब लास्ट टाइम में हम क्या करें कैसे हम अपने इस कंप्लीट स्लेवर्स को कवर करें इस 45 देट के अंदर तो मैं इसके लिए आपके लिए यहाँ पर एक दम ब्लाइंडेड न्यू एक वीडियो लेकर आया हूँ और जिसमें हम डिसकस कर रहे होंगे वेनेफिट और क्राइस कोर्स के बारे इसमें हम की चीज़ के बारे में बात करेंगे क्यों देखते हैं तो तक से पहले मां आपको पता जता हूं कि जो क्रैस्ट कोर्स होता है उसके कुछ बैनिफिट्स के बारे में जैसे कि कि यहां पर आप देख सकते हैं कि rapid learning अब crash course में होता है क्या देखो आपने पूरे साल पढ़ाई करी अब last में आपको एक गम से चीलो को आपको यहां पर रिवाइज करना है तो उसके लिए आपको crash course की help लगी तो अगर आप crash course लेते हूँ तो आप अपने इस लेबल्स को कम टाइम में जल्दी से कवर कर पाओगे उसके अंदर आपको सभी टॉपिक्स मिल जाएंगे उसके अंदर आपको सभी तरह के और अगर आप जॉब और आप जॉब पर जाते हूं या आप कहीं और आपको टाइम नहीं मिल पाता है प्रॉपर पढ़ने का तो आप ले सकते हूं और जब बढ़ चाहें आप इस पर पढ़ते हूं ठीक है तो crash course कंडेंस इंफॉर्मेशन इंटुए शॉट की लिए ठीक है अलॉइं लगों के पास प्रॉपर टाइम नहीं है जैसे आप देखते हो कि आप एग्जाम में इसना प्रॉपर टाइम नहीं है इसके लिए आप क्या कर सकते हो इसके लिए भी आप क्रैस्पोर्ट ले सकते हो क्योंकि कम टाइम में ज्यादा प्रोटेक्टिविटी आपको अब क्रैस्पोर्ट का मतलब क्या कि क्रैस्पोर्ट में आपको सब्सक्राइब जाती है आपको चीज दी जाती है जो पेपर के हिसाफ से यानि की एक्जाब ओरियंटेड पेपर फोकस करता है ज्यादा बतलब आपको केवर्ट इंपोर्टेंट टॉपिक्स ही बगाया जाते हैं और केवर्ट उन्हीं आपको फोकस किया जाता है जो मोस्ट पॉपर जो गैरेंटी टॉपिक है जिनसे अब आप इसको पड़के तुरह इसको अप्लाइट करते हों तो आपका मोटिवेशन भी बूस्ट होता है कि यार मैं इस एक्जाम को आप एजली क्रैक कर लूगा क्योंकि क्रैस्ट आपको मोटिवेशन भी देता है साथ में कि हाँ आपने कम टाइम में ज्यादा गेंग कर लिया है तो यह क्रैस्ट कोर्स के कुछ बैनिफिट्स हैं ऐसे नहीं बताने जाओं तो बहुत सारे बैनि सब्सक्राइब सकते हैं अब सब्सक्राइब करने इस तो उससे आप concerns तो अब सब्सक्राइब करने के लिए सबसे पढ़िया होता है स्बसक्राइब सब कुछ आपको बता के यहां पे देखना है अब बात आती है कि सर हम कहां से टेस्ट के लिए हम है कलिये आए अगर आप जू थे करने करते हैं अगर आप 24 एक्डम को टारगेट करते हो तो यह हमारा एक रिकारड़ीड क्राइस कूर्स है यह राइब नहीं है रिकारड़ का मतलब यह है कि अगर आप जौप पर वह आपका डेली लाइब आप बिखोर्डेटिट को देख करते हूं तो ये जो आपको मिलना है ये आपको त्रीट हाउजन फाइव हंडेड रुपीज में मिल रहा है इसकी जो वैलिटिटी है वो तू मन्त की है और ये हमारा होगी है इसके पार आप देख सकते हो कि ये टेश्रीज है तो जस्ट इप के लिए बहुत ज़्यादा पर होने पाद है ठीक है दोस्तों मिलते हैं आपके दूसरी किसी एक्षर्ट में और बेनेफिट्स आपको पता होने चाहिए प्रैस कोर्स के और मैं उम्मीद करता हूं कि इस सार्ट का जो जून का पेपर है आपका कॉलिफाइब हो और आपको इस जंग में नड़ने में सब्सक्राइब है ठीक है दोस्तों पॉपाइब